नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिप्रा। आइए देखते हैं अब तक की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सौभाग्य स्कीम के लाभार्थियों से नमो ऐप के जरिए बातचीत की। आपको बता दें कि पीएम ने 25 जुलाई 2017 को सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य स्कीम की शुरुआत की थी। पीएम मोदी ने लोगों को नमो ऐप के माध्यम से कहा कि आज उन्हें 18,000 गांव के लोगों से मिलने का मौका मिला है, जिनके यहां पहली बार बिजली पहुंची है। राजद सुप्रीमो लालू यादव की जमानत को लेकर बिहार की सियासत गर्मा गई है। बीजेपी के बाद अब जदयू ने भी लालू पर निशाना साधा है। जदयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि जमानत पर जेल से बाहर चल रहे लालू यादव ने कोर्ट के फैसले की अवमानना की है। जदयू प्रवक्ता ने कहा कि चारा घोटाला के चार मामलों में सजायाफ्ता लालू प्रसाद को स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए जमानत मिली थी। इस दौरान कोर्ट की शर्त थी कि वे किसी भी राजनीतिक कार्य से अलग रहेंगे, लेकिन वे माननीय सांसदों के साथ फोटो सेशन करवा रहे हैं, जो कोर्ट की शर्तों का उल्लंघन है। बांका पहुंचे उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा कि सूबे में ढिबरी युग जल्दी खत्म हो जाएगी। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार जल्द ही सूबे के हर घर में बिजली पहुंचाने की अपनी योजना को पूरा करने वाली है। साथ ही डिप्टी सीएम ने 3000 करोड़ की लागत से लागू हो रही शुद्ध पेयजल योजना की जानकारी भी दी। बिहार में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अपनी लंबी छुट्टी के बाद पटना आ गए हैं। पटना एयरपोर्ट पर पहुंचते ही तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार और अमित शाह पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि सत्तारूढ़ दल लालू परिवार के पीछे पड़ा है। नीतीश कुमार अमित शाह के साथ मिलकर डिनर लंच कर रहे हैं। बिहार अपराध सुखाड़ बाढ़ झेल रहा है और सरकार रेड कारपेट बिछाकर अमित शाह का भव्य स्वागत कर रही है। उन्होंने कहा कि शाम को राजद विधायक दल की बैठक है, इसमें हम सब मिलकर कई मुद्दों पर चर्चा करेंगे। राजधानी पटना और राज्य के अन्य इलाकों के लोगों को बारिश के लिए अभी और इंतजार करना होगा। इससे उमस भरी गर्मी का दौर जारी रहेगा। वहीं बारिश नहीं होने की वजह से राज्य के लगभग दो दर्जन जिलों में सूखे की स्थिति बन रही है। खबर है कि 19 जुलाई को बंगाल की खाड़ी में बनने वाला साइक्लोन कमजोर पड़ गया है। मौसम विभाग के अनुसार इसके 21 जुलाई के बाद सक्रिय होने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि अच्छी बारिश के लिए अभी 23 से 24 जुलाई तक का इंतजार करना होगा। ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।